आज मैं सदन में कुछ सिकरेट बताना चाहता हूँ कि बीपस्के लोगों को एक सिकरेट बर्दान मिला हुआ है आज मैं सदन में कुछ सिकरेट बताना चाहता हूँ मेरा पक्का विश् neurolog हो गया है कि बिपस्ट के लोगों को एक सिक्रेट बरदान मिला हुआ है और बरदान ये कि ये लोग जिसका बुरा चाहेंगे उसका बलाई ही होगा एक उधान तो आप देखिये मौजूद है 20 साल हो गए क्या कुछ नहीं हुआ क्या कुछ नहीं किया गया लेकिन भलाई होता गया तो आपको बड़ा सिक्रेट बरदान है जी और मैं तीन उधारन से सिक्रेट बरदान को सिद्ध कर सकता हुजी है आपको ज्यान होगा किन लोगों ने कहा था बैंकिंग सेक्टर के लिए बैंकिंग सेक्टर दूप जाएगा बैंकिंग सेक्टर तबाह हो जाएगा देश खतम हो जाएगा देश परबाद हो जाएगा नजाने क्या क्या कहा था और बड़े-बड़े विद्वानों को विदेशों से ले आते थे उनसे कहलवाते थे ताकि उनकी बात कोई नमाने त हमारे बैंकों की सहत को लेकर के भांती भांती की निराशा अप्वा खलाने का काम इन्होंने पूर्जोस किया और जब इन्होंने बुरा चाहां बैंकों का तो हुआ क्या हमारी पब्लिक सेक्टर बैंक्स नेट प्राफिट दो गुने से ज्यादा हो गया इन लोगों ने फैन होन बैंकिंग गोटाले की बात इसके कारण देश को एन पीए के गंबीर संकेट में डुबो दिया था बीते दिनों की बात हो रही है लेकिन आज जो उन्होंने एन पीए का अंबर लगा के गए थे उसको भी पार करकर के आओ एक नई ताकत के साथ निकल चुकेंगे और आज सुमें निर्वला जी ने पिस्तार चे बताया है कि कितना प्रॉफिट हुआ है दूसरा उदाहरन हमारे डिभेंस के हेलिकॉप्टर बना लिए वाली सरकारी कंपनी एचे एल ये एचे एल को लेकर के कितनी भली बुरी बाते इन्होंने करी थी क्या कुछ नहीं कहा गया थे एचे एल के लिए और इसका दुनिया पे बहुत मुक्षान करने वाली बांचा का प्रयोग किया गया थे और एचे एल तबाह हो गया है एचे एल खतम हो गया है बारती डिफेंज इंडेस्ट्री खतम हो चुकी है ऐसा नजाने क्या क्या कहा गया था है एचे एल के लिए इतना ही नहीं जैसे आजकल खेतों में जाकर के वीडियो सूट होता है मालूम है ना खेतों में जाकर के वीडियो सूट होता है सकता है वैसा ही उस समय है एचे एल फैक्टरी के दरवाजे पर मदिरों की सभा करके वीडियो सूट करवाया गया था और वहां के कामगारों को भड़काया गया था अब तुम्हारा कोई भविश नहीं है तुम्हारे बच्चे मरेंगे भीके मरेंगे एचे एल डूब रहा है देश की इतनी महत्वपन इस्टिटूट को इतना बुरा चाहा इतना बुरा चाहा इतना बुरा कहा कि वो सिक्रेट आज एचे एल सभलता की नई बलंदियों को छूरा था है एचे एल ने अपना हाइस एवर यू एवर एवर हाइस रेवन्यू रजिस्टर किया है इनके जीब भर करके गंबीर आरों के बावजू भी वहां के कामदारों को वहां के कर्मचारियों को उकसाने की बरपुर कोसिस के बावजू भी आज एचे एल देश की आन बान शान बनके उख रहा हूँ आदरिये बेटी जिसका आप बुरा चाहते हैं वो कैसे आगे बढ़ता है मैं तीसरा उदान देता हूँ आप जानते हैं एल आईसी के लिए क्या का कहा गया था एल आईसी पर बात हो गई गरीबों के पैसे डूब रहे हैं गरीब कहा जाएगा बेचाने ने बड़ी मेहनत से एल आईसी में पैसा डाला है क्या कहें जितने उनकी कलपना शक्ती जितने उनके दर्बारियों ने कागट पकड़ा दिये थे सारे बोल लेते थे लेकिन आज एल आईसी लगातार मजबूत हो रही है शेर मार्केट में रुची रखने वाले को भी ये गरु मंत्र है कि जो सरकारी कंपनियों को ये लोग गाली देना आप उसमें दाव लगा दी गिये था अब अच्छा ही हो जो जो आज देश की जिन संस्ताओं की मृत्ति की गोशना करते हैं उन संस्ताओं का भाग्य चमक जाता है और मुझे विश्वास है कि ये जैसे देश को कोस्ते हैं लोगतंतर को कोस्ते हैं मेरा पक्का विश्वास है देश भी मजबूत होने वाला है लोगतंतर भी मजबूत होने वाला है और हम तो होने ही वाले है लुट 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 लुट